Hello, how to do service export video में आपका स्वागत है। यहाँ पे वीडियो में आपको बताऊंगा कि सर्विस स्टेप बाय स्टेप कैसे Export की जाती है। मैं खुद एक सर्विस एक्सपोर्टर हूँ, मैं एजुकेशन सर्विस जो है Export करता हूँ। मतलब मैं यहाँ से विदेश के अंदर स्टूडेंट को पढ़ाता हूँ और स्टूडेंट जो है मुझे फीस देते हैं, डॉलर में फीस देते हैं। तो Service Export क्या है? Service Export मतलब यहाँ से जो है कोई प्रोडक्ट Export नहीं करना है, इनटेंजिबल असेट जो है, इन जो दिखती नहीं है वो चीज़, मतलब सॉफ्टवेयर हो गया, एजुकेशन हो गया, कोई टेक्निक या कंसल्टेंसी हो गया, अकाउंटिंग सर्विस हो गई। मतलब यहाँ से कोई गुड्स Export नहीं होगा, बट यहाँ से जो है हमारा एडवाइस, हमारा स्किल, हमारा नॉलेज जो है हम बाहर लोगों को देंगे और उनके बदले में लोग हमको पेमेंट देंगे। मतलब Service Export मतलब गुड्स को Export नहीं करके हमारे पास जो स्किल है, नॉलेज है, उसको हम जो है दूसरों को देंगे और उसके बदले में हम जो है पेमेंट लेंगे, उससे बोलते हैं Service Export. नेक्स्ट हम बात करेंगे Export सर्विस के बारे में कि कौन सी कौन सी सर्विस आप Export कर सकते हो। तो सबसे पहली है एजुकेशन सर्विस। यस, मैं खुद एजुकेशन सर्विस Export करता हूँ, मैं विदेश में लोगों को पढ़ाता हूँ और उसका डॉलर के अंदर जो है, पाउंड के अंदर जो है, लाइक फॉरेन करेंसी के अंदर जो इसका फीस लेता हूँ। तो मेरी बैंक में जो है फॉरेन करेंसी आता है। एजुकेशन सर्विस है, सॉफ्टवेयर सर्विस है, अकाउंटिंग सर्विस है, योगा सर्विस। यस, आप यहां से विदेश में किसी को योगा भी सिखा सकते हो, तो उसके बदले में भी आप पेमेंट ले सकते हो। टेक्निकल कंसल्टेंसी हो गया, आप किसी को विदेश में वेबसाइट बना के दे सकते हो, लोगो वगैरह डिजाइन करके दे सकते हो और उसके बदले में जो है आप पेमेंट ले सकते हो। तो ये सारी सर्विसेज जो है आप Export कर सकते हो। अब ये Service Export करने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा? तो Service Export करने के लिए कोई ज्यादा डॉक्यूमेंट नहीं लगता है। आप जो है अपना कंपनी बना के उसका आपको आईसी लेना है। ये Service Export करने के लिए आईसी जो है मैंडेटरी है, तो आप अपना आईसी ले लीजिए। नेक्स्ट उसके बाद है RCMC, service export promotion council का आरसीएमसी। बट मैं आपको बता दूं, Service Export करने के लिए इनिशियल लेवल पे वो आरसीएमसी कंपलसरी नहीं है। बाद में जब आपको गवर्नमेंट का बेनिफिट वगैरह लेना है तभी आप उसको ले सकते हो। मतलब इनिशियल लेवल पे आरसीएमसी लेने की जरूरत नहीं है। और कहीं पे आपको रिक्वायरमेंट हो गई और मांग लिया तो आप ले भी सकते हो। नेक्स्ट है जीएसटी। तो इतने डॉक्यूमेंट जो है Service Export करने के लिए लगते हैं। तो जनरली जो आप सबसे पहले आईसी ले लीजिए और आप अपना काम शुरू कर सकते हो। नेक्स्ट है बायर फाइंडिंग। उससे पहले मैं आपको Service Export का पूरा प्रोसेस बता देता हूं। कोई यहां पे एक पर्सन है जो एजुकेशन Service Export करना चाहता है या वेबसाइट वगैरह बना के सॉफ्टवेयर Service Export करना चाहता है, तो उसको क्या करना पड़ेगा? तो सबसे पहले जो भी सर्विस आपको Export करनी है उसके बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए या उसके जो लोग हैं वो आपके पास होने चाहिए। सपोज आपको जो है ट्यूशन Service Export करनी है, मैथमेटिक्स किसी को पढ़ाना है, तो मैथमेटिक्स पढ़ाना आपको आना तो चाहिए ना, तभी तो आप पढ़ा पाओगे, या फिर आपके पास कोई फैकल्टी उसका होना चाहिए।
तो ट्यूशन सर्विस या एजुकेशन सर्विस Export करना है तो आपको आता है, ओके डन हो गया। नेक्स्ट जो है उसके बायर फाइंड करना है। यस, कि विदेश के अंदर बायर मतलब कि कौन आपकी सर्विस लेना चाहता है, कौन मैथमेटिक्स पढ़ना चाहता है, कौन जो है आपकी सर्विस है उसका यूज करना चाहता है, तो फिर आपको जो है वो फाइंड करना पड़ेगा। वो आप सोशल मीडिया से फाइंड कर सकते हो, वो आप जो है गूगल से या FaceBook से या Instagram से कहीं से भी आप फाइंड कर सकते हो। बी टू बी वेबसाइट हो गया। अगर विदेश में आपका कोई रेफरेंस है, कोई आपका फ्रेंड विदेश में है, उसके उसके कोई फ्रेंड को कोई सर्विस चाहिए कि भाई मेरा बेटा है उसको मैथमेटिक्स पढ़ाना है और आप पढ़ा सकते हो। किसी की कंपनी के अंदर आपको अकाउंटिंग Service Export करना है तो जो भी कंपनियां वहां पे चल रही है उसे अप्रोच कर सकते हो कि हम अकाउंटिंग सर्विस देते हैं, हम लोग जो है अकाउंटिंग मेंटेन करके देते हैं। मतलब विदेश का जो भी कंट्री में आपको Export करना है उसका टैक्स का नॉलेज आपको होना चाहिए वहां पे। तो आपको जो है बायर फाइंड करना है, उसको क्या करना है, प्राइसिंग देना है। आप मेल में दे सकते हो, डायरेक्ट व्हाट्सएप में दे सकते हो कि हमारा जो है मैथमेटिक्स या समझो मैं Export import की Service Export करता हूं तो मेरा Export import सिखाने का वन लाख रुपीज है, उसको डॉलर में कन्वर्ट करके सपोज सिक्स हंड्रेड डॉलर आता है तो सिक्स हंड्रेड डॉलर जो है मेरा फी है, आप मुझे सिक्स हंड्रेड डॉलर दे दीजिए, मैं आपको जो है Export import सिखाऊंगा। एक कोर्स रहेगा, इतना ड्यूरेशन रहेगा। तो वो बंदा जो है मुझे हंड्रेड परसेंट एडवांस में या पार्टी एडवांस में वो पेमेंट भेजेगा। फिर इसके बाद मैं यहाँ से पढ़ाना शुरू करूंगा। एक महीने के बाद उसका ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगा, उससे पहले जो है मुझे पूरा पेमेंट ले लेना है और यहाँ पे एक इनवॉइस जनरेट कर देना है। यस, जब हमारा बायर जो है सर्विस का बायर जो है पैसा भेजेगा तो बैंक वाला आपको पूछेगा ये पैसा क्यों आया है, तो आपको क्या करना है, इनवॉइस बनाना है। यस, वो बायर के नाम का एक इनवॉइस बनाना है, उसमें सिक्स हंड्रेड डॉलर जो भी फी है वो लिख देना है और वो उसको इनवॉइस दे देना है। परफॉर्मा इनवॉइस पहले दे सकते हो या फाइनल इनवॉइस भी दे सकते हो कि ये मेरा इनवॉइस है, इसके सामने वो मुझे पेमेंट कर रहा है, मेरा Service Export है। तो यहाँ पे जो है Service Export के अंदर सबसे पहले आपको बायर को कोटेशन देना पड़ेगा, उसके बाद जो है इनवॉइस बनाना पड़ेगा, वो इनवॉइस आपको बैंक में देना है। बैंक वाले जो है आपका पेमेंट रिलीज कर देंगे, आपको पेमेंट मिल जाएगा, आप सर्विस पूरा दे दीजिए, पूरा पेमेंट आ गया। उसके बाद आपको एफ I R C generate करवाना है, फॉरेन इनवर्ड रेमिटेंस सर्टिफिकेट। जैसे कि गुड्स Export करते हैं ना हम, तो हम क्या करते हैं, बी आर सी जनरेट करते हैं। तो यहाँ पे Service Export में जो है आपको F I R C foreign inward remittance certificate आपको जनरेट करवाना है। बैंक वाले जनरेट करके देंगे, आपको तो सिर्फ जो है प्रूफ देना है कि आपने Service Export कर दिया है, उसका पेमेंट आ गया है, इसके सामने मैंने बिल रेज कर दिया है। तो यहाँ पे देखिए आपको जो है Service Export करने में एक इनवॉइस बनाना पड़ेगा। और जब भी Export करने के लिए इनवॉइस बनाते हो तो उसमें जीएसटी चार्ज नहीं करना है। इनवॉइस जो है किसमें बनेगा, डॉलर में बनेगा। तो यहां पे आपको क्या करना है, जीएसटी चार्ज नहीं करना है। तो Service Export का बहुत ही सिंपल प्रोसीजर है। आपको क्या करना है, एडवांस में पेमेंट लेना है, उसको सर्विस डिलीवर करनी है और यहाँ पे एफ I R C जो है जनरेट कर देना है, इनवॉइस बैंक को देना है, बैंक वाले जो है एफ I R C आपका जनरेट करके देंगे। नेक्स्ट होता है बायर फाइंड करना। यस, कि सर सर्विस के लिए हम बायर कैसे फाइंड करेंगे? तो यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ बायर कैसे आप फाइंड कर सकते हो। सबसे बढ़िया वे है social media and online. Yes, सबसे पहले आप क्या कीजिएगा, आप Linkedin प्रोफाइल में आपका अच्छा सा प्रोफाइल बनाइए और वहां पे सारे फोटोज वगैरह शेयर कीजिए कि we are giving accounting services, we are giving education services. तो विदेशी बायर को जो है आप मैसेज कीजिए, उसमें से जो भी इंटरेस्टेड हो गए आपके पास आएंगे, आपको फीस पूछेंगे, आप फीस बताइएगा, निगोशिएशन होगा और बाद में आप डील को डन कर सकते हो। नेक्स्ट आप जो है FaceBook के अंदर, अंदर मार्केटिंग कर सकते हो। नेक्स्ट आप जो है Instagram के अंदर भी मार्केटिंग कर सकते हो और यहां से आपको अच्छे बायर मिल सकते हैं। और आप एजुकेशन या ऐसी अकाउंटिंग सर्विस के अंदर भी है तो आप क्या कीजिए, YouTube का चैनल बनाइए, उसमें भी ट्यूटोरियल अपडेट कीजिए, कई कई टॉपिक के वीडियो जो है आप अपडेट कीजिए, जिससे क्या होगा कि आपको जो है वहां से भी लीड जनरेट हो सकती है। नेक्स्ट है बल्क ईमेल मार्केटिंग। यस, आप क्या कीजिए, विदेश का डेटा उठाइए, यूनिवर्सिटी का, कॉलेज का, कंपनीज का, जो भी आपका टारगेट मार्केट है उसको बल्क में आप ईमेलिंग कीजिए, बल्क में आप व्हाट्सएप कीजिए, जिससे क्या होगा कि लोगों को आपकी सर्विस के बारे में पता चलेगा, वो इंक्वायरी करेगा और इंक्वायरी करेगा तो डील डन भी हो सकता है। नेक्स्ट जो है आपकी सर्विस के हिसाब से आप एग्जीबिशन में भी पार्टिसिपेट कर सकते हो। आपका सॉफ्टवेयर Export का काम है तो सॉफ्टवेयर का जो एग्जीबिशन होता है उसके अंदर आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। आपका एजुकेशन Service Export का काम है तो एजुकेशन फेयर जो होते हैं उसके अंदर जो है आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। तो एग्जीबिशन से भी जो है अच्छे बायर मिलते हैं। नेक्स्ट है आपका जो टारगेट मार्केट का कंट्री है वहां पे आप डायरेक्ट विजिट कर सकते हो और वहां पे जो है आप बायर फाइंड कर सकते हो। विदेश के अंदर आप लोगों को मिलिए, बिजनेस ग्रुप को मिलिए और वहां पे आपकी सर्विस के बारे में बात कीजिए और जो है आपकी Service Export कीजिए। नेक्स्ट है partnership in foreign countries. Yes, आप जो है विदेश में लोकल बंदे के साथ पार्टनरशिप कर सकते हो। देखिए विदेश के अंदर, अमेरिका के अंदर कोई सॉफ्टवेयर बना रहा है, वेबसाइट बना रहा है, तो अमेरिका के अंदर वेबसाइट बनाना महंगा पड़ता है, तो आप जो है उसे ऑफर दे सकते हो कि इंडिया के अंदर हम आपको वेबसाइट बना के देंगे जो आपको सस्ता पड़ेगा, और आप इस हिसाब से जो है यहाँ पे भी विदेश से काम ला सकते हो। नेक्स्ट, आपके कोई फ्रेंड्स रिलेटिव विदेश में है तो आप उसका भी हेल्प ले सकते हो, उसे भी बता सकते हो मैंने यहाँ पे अकाउंटिंग सर्विस का काम शुरू किया है विदेश का, मतलब कनाडा का, तो वहां पे किसी को अकाउंटिंग करना है तो मुझे बताना। तो ऐसे भी आप जो है लीड जनरेट कर सकते हो। तो इस हिसाब से जो है बहुत सारे वेज है जहां से आप Service Export के लिए बायर फाइंड कर सकते हो। नेक्स्ट है Service Export में बैंकिंग कैसे होगा। तो बैंकिंग में जो है Service Export का पैसा आएगा, बैंक वाला आपको पूछेगा कि ये पेमेंट क्यों आया है, तो आपको बताना है कि मैंने Service Export किया है या मुझे करना है, उसका पेमेंट है ये, और आपको जो है इनवॉइस बैंक वालों को देना है। और बाद में जब आपका पूरा पैसा आ जाए तो एफआईआरसी आपको जनरेट करवाना है। नेक्स्ट है गवर्नमेंट बेनिफिट। तो Service Export के अंदर क्या-क्या बेनिफिट मिलता है? तो Service Export के अंदर मिलता है SEIS, service export India scheme के तहत one percent, two percent, three percent depend रहेगा कि कितना बेनिफिट है। समझो कोई बंदा वन लाख डॉलर का Service Export करता है, उसको वन परसेंट SEIS मिल रहा है, मतलब वन थाउजेंड डॉलर जो है गवर्नमेंट उसको देगी। ये क्लेम करने के लिए और इसके बारे में More Information के लिए आप जो है सर्विस Export प्रमोशन काउंसिल का हेल्प ले सकते हो। यस, Service Export को प्रमोट करने के लिए गवर्नमेंट ने सर्विस Export प्रमोशन काउंसिल बनाया है, जो Service Export को बहुत सारा हेल्प करती है और बहुत सारी गवर्नमेंट की स्कीम है उसके बारे में भी आपको जो है सर्विस Export प्रमोशन काउंसिल आपको बताएगी। तो आप यहां पे Service Export करना चाहते हो तो सबसे पहले आप सर्विस Export प्रमोशन काउंसिल की वेबसाइट को रीड कीजिए, आपको बहुत ही सारी इंफॉर्मेशन वहां से आपको मिलेगी। गवर्नमेंट के बेनिफिट्स क्या है वो भी आपको सर्विस Export प्रमोशन काउंसिल से पता चलेगा, और भी Service Export के रूल्स एंड रेगुलेशंस क्या है वो भी आपको जो है सर्विस Export प्रमोशन काउंसिल की वेबसाइट से मिलेगा। और सर्विस Export प्रमोशन काउंसिल का काम है Service एक्सपोर्टर को जो है सपोर्ट करना। नेक्स्ट हम बात करेंगे Service Export के एडवांटेज। यस, आप Service Export करना चाहते हो तो यहां पे अगर आपके पास टैलेंट है, समझो मुझे Export import आता है, मैं Export import विदेश में सिखाता हूं, तो अभी मुझे जो है कोई इन्वेस्टमेंट नहीं लगेगा। मतलब यहां पे Service Export जो है जीरो इन्वेस्टमेंट में शुरू हो सकता है। थोड़ा बहुत मतलब पांच दस हजार कंपनी वगैरह बनाना है तो लगेगा, बाकी कोई इन्वेस्टमेंट यहां पे नहीं लगेगा। अगर आपके पास कोई इक्विपमेंट नहीं है, समझो Service Export करना, आपको एजुकेशन सर्विस देना है, लाइव जूम पे पढ़ाना है, लैपटॉप नहीं है तो लैपटॉप का खर्चा हो सकता है। बेसिक जो है फिफ्टी थाउजेंड टू वन लाख का खर्चा हो सकता है, बट उसके बाद जो है यहाँ पे कोई इन्वेस्टमेंट नहीं लगता है। तो Service Export business जो है विदाउट इन्वेस्टमेंट यहाँ पे शुरू हो सकता है। नेक्स्ट जो है आप इंडिविजुअल भी कर सकते हो, टीम की इतनी जरूरत नहीं रहती है। नेक्स्ट जो है अपने टाइम पे आप ये बिजनेस कर सकते हो। नेक्स्ट जो है यहाँ पे अच्छी इनकम मिलेगी, क्योंकि जनरली जो है पर आवर के हिसाब से आपको डॉलर में मिलेगा, तो अच्छा खासा आप कमा सकते हो। तो यहाँ पे कोई पर्सन है जिसके पास कोई स्किल है तो स्किल को भी जो है आप Export कर सकते हो। विदेश में डांस सिखा सकते हो, विदेश में योगा सिखा सकते हो, विदेश में एजुकेशन दे सकते हो, सॉफ्टवेयर Export कर सकते हो। तो ये सारी Service Export करके आप फॉरेन करेंसी में पैसा कमा सकते हो। तो Service Export करने के लिए इतना कोई बैकग्राउंड, इतना कोई एक्सपीरियंस वगैरह की कोई जरूरत नहीं है। आपको क्लाइंट को कन्विंस करना है, क्लाइंट से पैसा लेना है और क्लाइंट को अच्छी सर्विस देनी है। यस, मैं आपको बता दूं, Export में अच्छी service, customer is a God. तो सर्विस Export करने के लिए आपको अच्छा सर्विस देना है क्लाइंट को। तो यहां पे मैंने आपको बताया कि सर्विस Export का क्या प्रोसीजर रहता है। तो आप भी मेरी तरह एक सर्विस एक्सपोर्टर बन सकते हो। Let's go global together. Thank you. Thank you for watching this video. क्या आप step by step practically export import सीखना चाहते हो? Then join advance level export import practical training, everything about export import, जिसके अंदर 100% Export import सिखाने का गारंटी है with life time support. To registered call now. Let's go global together. Thank you.